नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। पीडब्ल्यू OnlyIAS में आपका स्वागत है। अभी अभी आज inauguration हो रहा है और आज तैयारियां शुरू हो चुकी हैं जो vibrant gujarat summit होनी है 2024। और ये गुजरात का एक बहुत बड़ा इवेंट है, हर दो साल में एक बार किया जाता है। 2003 से इसकी कल्पना हो चुकी थी, आज जाके 2024 में इसका दसवां संस्करण सामने आया है। और इसमें vibrant gujarat summit के 20 साल की सक्सेस की भी बात होगी। अब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने और कई सारे वर्ल्ड लीडर्स ने इस <clears throat> इस समिट का उद्घाटन किया है। तीन दिन ये समिट चलेगी और हम ये देख लें कि इसमें क्या-क्या एजेंडा आया है। One earth, one family, one future की बात हुई है, यानी कि हमें अपने अर्थ को, पर्यावरण को और जो हमारी जो हमारी वायु है, जो हमारा जलवायु परिवर्तन है, उस पर हमें बात करनी है। आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए कैसा ग्रीन फ्यूचर हो उसकी बात करेंगे। और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने सबकी तारीफ करी है, जो 34 कंट्रीज के यहां पे हेड्स आए हैं उनकी तारीफ करी है कि thank you यहां आने के लिए और इसमें अपना भागीदारी देने के लिए। 130 कंट्रीज से हमारे यहां डेलीगेशंस आए हैं। That means कि भले ही यहां के इन कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट्स यहां पे नहीं आ पाए, पर तब भी वहां से डेलीगेशन आया है, चाहे वो फॉरेन सेक्रेटरी हो, चाहे फॉरेन मिनिस्टर हो या और कोई हो। तो ये बहुत बड़ा समारोह माना जा रहा है और इसको बोला जा रहा है कि इस बाइनियल इवेंट का अब तक की सबसे बड़ी गैदरिंग हुई है ये। अब जब ये गैदरिंग होगी तो बात क्या होगी ये देखें। जो बात होनी है वो यहां है। <clears throat> Gandhinagar में जब ये समिट हो रहा है शुरू, यानी महात्मा मंदिर में ये समिट शुरू होगा, यहां पे हम बात करेंगे इंडस्ट्री 4.0 की, क्योंकि अब हम एक चौथे फेज में हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के। जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था 1800s में, यूएस से, यूके से, वहां से यूरोप से होता हुआ, अब हम एक नए संस्करण पे हैं। हम यहां टेक एंड इनोवेशन के साथ हम सस्टेनेबल मैन्युफैक्चरिंग की बात करना चाहेंगे कि ऐसी मैन्युफैक्चरिंग हो जो सस्टेनेबल हो और प्लान्ड ऑब्सोलेंस जैसे वर्ड अब खत्म हो जाए। प्लान्ड ऑब्सोलेंस पता है आपको क्या होता है? प्लान्ड ऑब्सोलेंस होता है जब कोई प्रोडक्ट इस तरीके से डिजाइन किया जाए ताकि आप उस प्रोडक्ट का नया वर्जन खरीदो 2-3 साल में। जैसे हम फोन खरीदते हैं, जैसे हम आजकल स्कूटी, टू व्हीलर या गाड़ियां खरीदते हैं, तो इसलिए उनको ऐसा बनाया जाता है ताकि आप 5-6 साल में, 7 साल में दोबारा उस पर आप अपना पैसा इन्वेस्ट करो। तो इसे कहते हैं प्लान्ड ऑब्सोलेंस। <clears throat> अब कंपनीज को यह फायदे का सौदा लगता है, इसलिए कंपनी इस पे इन्वेस्ट करती है। पुराने फोन्स को स्लो करती जाती हैं, बैटरी डिग्रेड हो जाती है, सारी चीजें। तो हम कह रहे हैं कि अब मैन्युफैक्चरिंग सस्टेनेबल हो। अब यहां पे हम बात करना चाह रहे हैं कि ऐसी मैन्युफैक्चरिंग हो जो पहले हुआ करती थी कि हमारे मम्मी पापा के टाइम के जो पंखे चल रहे हैं अभी तक चल ही रहे हैं, कोई खराबी नहीं आई उनमें, वर्लपूल के फ्रिज चलते आए हैं, चल ही रहे हैं। तो ऐसी वाली मैन्युफैक्चरिंग वापस आए और उसमें क्वालिटी आए, स्टैंडर्ड आए। ग्रीन हाइड्रोजन पे हम बात करेंगे।
हम बात करेंगे कि जितना क्लाइमेट चेंज हो रहा है ये कार्बन एमिशंस की वजह से और जो ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से, ये वाली गैसेस से जितना नुकसान हो रहा है, चाहे ओजोन को हो, चाहे चाहे ग्लोबल वार्मिंग का एक कारण बने वो, चाहे कुछ भी हो, हम ग्रीन हाइड्रोजन की बात करेंगे। हम इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरफ जाना चाह रहे हैं ताकि हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी पूरा हो सके और हमारे लिए जो हमारा पर्यावरण है हम उसको सुरक्षित कर करे रखें। रिन्यूएबल एनर्जी, साथ में हमें ट्रांसफॉर्मेशन करना है इनटू सस्टेनेबल सस्टेनेबल मोड। जो जो हमारा ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए अगला, कि ये जो कार्बन फ्यूल एमिशन वाले ये जो व्हीकल्स हैं, हमें इससे आगे चल के अब हमें नई ऊर्जा की क्रांति में आना है किसी भी तरह। अब जब ये समिट का उद्घाटन होता है, जब समिट आती है, यहां पे इसको बोला गया कि देखो सबसे बड़े यहां पे लोग आ रहे हैं। एक तरफ जब हम एक छोटे से आइलैंड कंट्री के देश के साथ हम तनाव की स्थिति में हैं, वहां पे हम सामने उसी के चाइना के सामने हम अपना सबसे बड़ा गैदरिंग दिखाते हैं, हमारी शो ऑफ पावर दिखाते हैं। यहां पे अगर आपको पता होगा कि यहां पे कई सारे जो देश, जो इन देशों के हेड आए हैं, इसमें कई देशों से लोग आए, यूएई के प्रेसिडेंट आए शेख शेख नाहयान जी, फिर इसके बाद यहाँ पे चेक के प्राइम मिनिस्टर आए, फिर तिमोर लेस्ते के के हमारे प्रीमियर आए, और कई जगह से मोजाम्बिक से हमारे प्रेसिडेंट आए। तो इनके साथ साथ आप देख रहे हो गौतम अडानी जी को और मुकेश अंबानी जी को, ये भी हैं। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये देश के सबसे बड़े टॉप एग्जीक्यूटिव हैं। जब हम इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन की, सस्टेनेबिलिटी की, हम हम आगे बढ़ना चाह रहे हैं इनोवेशन पे, टेक पे, तो काम तो कंपनियां ही करती हैं। अब इसीलिए कंपनियों के सामने एक ये एक ये पॉइंट आया कि हम इनसे पूछें कि आपका एजेंडा क्या है, आपके पास क्या प्लान है। तो सबसे बड़े बड़े जो ग्रुप हैं, जो कॉर्पोरेट हैं, जो कॉन्ग्लोमेरेट हैं, जो सॉफ्टवेयर के सबसे बड़े किंग हैं, हमने उनको यहां इनवाइट किया। टाटा ग्रुप के चेयरमैन आए, रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन आए, अडानी ग्रुप के चेयरमैन आए, माइक्रोसॉफ्ट, नैस्डैक, गूगल, सुजुकी और इसके अलावा कई सारे। सुजुकी का तो हमें पता है, गुजरात का प्लांट बहुत बड़ा प्लांट है इनका। तो अब इसके बाद यहां पे टेस्ला की भी घोषणा होनी है कि टेस्ला कब आने वाली है यहां पे, ठीक है, टेस्ला भी आनी है। फिर अब इसके बाद हम देखेंगे कि क्या मतलब हम कंपनीज के एंगल से हम कैसे देखें। तो मुकेश अंबानी जी ने ही ये बताया कि आपको पता है हमने 150 बिलियन अभी तक हमने इंडिया में अपना पैसा लगाया है, सब कुछ किया है, और इसमें से एक तिहाई 150 बिलियन बहुत बड़ा नंबर होता है, 12 लाख करोड़ के आसपास। अब हमने इसमें से जो एक तिहाई है वो गुजरात में ही इन्वेस्ट किया है, गुजरात से ही हमने कमाया है, गुजरात से ही हमने हमने उसमें जो जो हमारी इन्वेस्टमेंट आई है उसी में आई है गुजरात से। एक तिहाई 150 का, यानी 50 बिलियन गुजरात को मिला है। और आपको एक बात एक, एक बात सुन के आप चौंक जाओगे, पता है गुजरात थर्ड पे आता है, पहले महाराष्ट्र, फिर कर्नाटका और फिर आता है गुजरात। कैसे पता है? महाराष्ट्र के पास तो फाइनेंशियल कैपिटल है अपनी मुंबई, कर्नाटका के पास अपनी सिलिकॉन वैली है बैंगलोर। गुजरात के पास अब क्या बचा? गुजरात के पास बचा बिजनेस एक्यूमेन, गुजरात के पास बचा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। तो इन्होंने ही गुजरात ने वन थर्ड ऑलमोस्ट 34 बिलियन तो फॉरेन फंडिंग से कमा लिया, फॉरेन फंडिंग से इन्वेस्टमेंट उठाया। अब vibrant gujarat summit के बाद यहां पे और ज्यादा इन्वेस्टमेंट आ सकता है। टेस्ला अपना प्लांट लगाना चाह रही है, बातें चल रही हैं, इस बाइनियल इवेंट में हो सकता है इसकी घोषणा हो जाए। यही यही बात हमने अपने सारे वर्ल्ड लीडर के सामने यही बात बोली, जो 34 कंट्रीज से लोग आए, जो 130 कंट्रीज से डेलीगेशंस आए हमारे पास, हमने इनको भी बोला कि देखो हमारे यहाँ बहुत अच्छी इंडस्ट्रीज लगने वाली है, हमारे यहाँ कोई दिक्कत नहीं होती है, और हम देखते हैं कि हम आगे तक फ्यूचर फ्यूचर के लिए भी हम अपना हम अपनी निगाह बना के रखें कि आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए हम ऐसा क्या दे सकते हैं। यही बात करेंगे ये सारे लीडर्स और इनके सेक्रेटरीज, इनका स्टाफ, इनका डिपार्टमेंट आपस में पहले बातें करेगा, फिर ये सारे के सारे जो लीडर्स हैं ये उस पर सिग्नेचर करेंगे। यही होता है ब्यूरोक्रेट्स का आगे चल के काम कि आपको डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट बात कर रहे रहनी है, फिर बाद में बोलना है अपने बॉस को कि सर हो चुकी है सारी डील, अब आप जा सकते हैं, साइन कर सकते हैं। यही होता है हमारे ब्यूरोक्रेट्स का आगे का जितना जीवन का काम होता है उन्हें यही करना होता है। सो, अब एक चीज और देखें, जब अंबानी जी ने यह बोला तो क्या इसके बाद क्या इससे क्या इन्वेस्टमेंट में प्रॉफिट आएगा? यस आएगा। जब रिलायंस इंडस्ट्रीज कहती है कि हम कि हम तो हम तो इतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट करते ही आए हैं, हम इतने समय से यहां पे काम कर रहे हैं, अडानी ग्रुप और अंबानी जी दोनों सबसे बड़े सबसे रिचेस्ट पर्सन है एशिया के, और ये लोग जब आके बोलते हैं कि हाँ गुजरात पे हमें भरोसा है, vibrant gujarat summit को हम कब से देख रहे हैं और यहाँ पे हमें हेल्प मिली है, यहाँ पे हमने काफी ज्यादा मुनाफा किया है, ग्रोथ करी है, तो माइक्रोसॉफ्ट, गूगल ऐसे जो बड़े बड़े कॉन्ग्लोमरेट्स हैं जो ग्लोबली इतना ज्यादा अपना फुटप्रिंट रखते हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे गुजरात में और गुजरात के थ्रू पूरे देश में। सो विद दिस हम ये देख लें, हम एक चीज और यहां पर रह रही है कि जब गांधीनगर में जब हमारे आए थे अल नाहयान जी यूएई से, तो एक रोड शो हुआ था अहमदाबाद टू गांधीनगर, ठीक है। अब ये जो रोड शो हुआ था इसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और अल नाहयान जी ने एक पूरा ग्रैंड रोड शो किया था, जिसकी वजह से ट्यूसडे को ये इनॉग्रेशन हो पाया। एक बहुत ही ग्रैंड सेलिब्रेशन था, आपने फोटोज देखी होंगी, कई सारी आ रही थी कि एक अच्छा सा पूरा रोड शो होता है, कॉन्वॉय निकलता है और प्राइम मिनिस्टर जी हाथ हिलाते हुए सबका अभिवादन करते हैं और इसके बाद ये समिट का उद्घाटन, इनॉग्रेशन शुरू हो जाता है। अब इस समिट में क्या-क्या होगा, कौन-कौन से नए फैसले होंगे, अनाउंसमेंट होंगे, हम उस पर अपनी निगाह बना के रखेंगे। With this we conclude this news for now और हम चलते हैं अपने आगे की न्यूज पे। Thank you.